नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में जानेंगे कि आप किस प्रकार से स्मोक डिटेक्टर का डायग्राम बना सकते हैं। अगर आप ITI electro mechanic second year के स्टूडेंट हैं तो ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है इंजीनियरिंग ड्राइंग के कि आप स्मोक डिटेक्टर का Circuit Diagram बनाइए। तो ये आप देख सकते हैं अभी आपके सामने स्मोक डिटेक्टर का यहाँ पर Circuit Diagram है। तो आज की इस वीडियो को आप आगे देखते रहिएगा कंप्लीटली। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से स्मोक डिटेक्टर का Circuit Diagram बना सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हम आप सभी को बताना चाहेंगे कि जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लो, उसके बाद जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देना। तो चलिए हम शुरू करते हैं। दोस्तों स्मोक डिटेक्टर का Circuit Diagram बनाने के लिए सबसे पहले आपको बनाना है फोटो इंटरप्टर मॉड्यूल, ठीक है। तो हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं फोटो इंटरप्टर मॉड्यूल को यहाँ पर बना, ठीक है। यहाँ पर एक एलईडी हो गई, इसमें हमें एरो लगा देना है कि लाइट एमिट हो रही है, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर हमें एक ट्रांजिस्टर बनाना है जो कि यहाँ पर फोटो ट्रांजिस्टर होगा, ठीक है। और इस पर, इसके जंक्शन पर दोस्तों हमें अभी इस प्रकार से एरो लगाने हैं, ठीक है, ताकि ये लगे कि हाँ यहाँ पर एक ट्रांजिस्टर यूज है। इसके बाद दोस्तों इसको थोड़ा आगे कर दीजिए, इसको थोड़ा आगे कर दीजिए, ठीक है। इसी प्रकार से दोस्तों इस एलईडी को भी आप थोड़ा आगे निकाल दीजिए, इसको भी थोड़ा आगे निकाल दीजिए, ठीक है। दोस्तों मैं जस्ट आपको कोई ब्लैंक पेज पर नहीं बता रहा हूँ, मैं जस्ट आपको अपनी नॉर्मल कॉपी पर बता रहा हूँ, सिर्फ अंदाज़ा लगाने के लिए। मेरा Circuit Diagram यहाँ पर टेढ़ा मेढ़ा बनने वाला है, आप सभी लोग अच्छे से बताइए, ठीक है। मैं आपको एक अंदाजे के लिए बताऊँ कि आप इस प्रकार से बना सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पर लिख लीजिए इसका नाम फोटो। इसको आप क्या कीजिए, इसको आप एक प्रकार से, इसको आप एक प्रकार से यहाँ पर बंद कर दीजिए, ठीक है, ठीक है। ये मेरा गलत हो गया, इसको आप इग्नोर कीजिए। इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, इसको थोड़ा और आपको लंबा खींचना है, थोड़ा आगे तक आपको ले जाना है। इसका ट्रांजिस्टर वाले को भी इसी में हमें मिला देना है। अब दोस्तों दोनों ही बार को ऊपर ले जाना है, दोनों ही बार में जो हमें एक एक रजिस्टर लगाना है, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों आप सभी लोग यहाँ पर लिख लीजिए कि इसमें यहाँ पर क्या यूज होगा। तो यहाँ पर दोस्तों फोर रजिस्टर होंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों इसमें तीन कैपेसिटर होंगे, एक टाइमर आईसी होगी, एक बजर होगा, एक फोटो इंटरप्टर मॉड्यूल होगा। बस तो इसी इन्हीं सब के मिलाकर जो हम यहाँ पर इसको बनाएंगे, ठीक है। ये आपको एग्जाम में नहीं लिखना है, जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर इसको ऊपर लेकर जाएंगे, लेकिन हमें यहाँ से जो है एक रजिस्टर इसमें ऐड कर देना है।
कुछ इस प्रकार से, ठीक है दोस्तों। अब आप क्या कीजिए, इन दोनों को मिलाएंगे तो इसके बीच में भी एक रजिस्टर यूज करना है इस प्रकार, ठीक है। अब इसको आप थोड़ा लंबा यहाँ पर ले जाइए, ठीक है। अब हमें बनानी है टाइमर आईसी, तो यहाँ पर हम बनाएंगे टाइमर आईसी। तो इसकी एक पिन तो आप यहाँ से ऊपर को कनेक्ट कर दीजिए, इसके बाद इसको थोड़ा और लंबा कीजिए, इसके नीचे एक और पिन लगाएंगे तो जो इसी से कनेक्ट, लेकिन इसमें हमें जो है एक कैपेसिटर लगाना है, ठीक है, याद रखिएगा इसमें हमें एक कैपेसिटर लगाना है और इससे मिला देना है। इसके बगल वाले को जो हमें ग्राउंड करना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों हमें करना क्या है, यहाँ पर एक और लाइन ड्रॉ करनी है जिसमें कि हमें दो रजिस्टर लगाना है। इसी में दोस्तों हमें नीचे एक कैपेसिटर भी लगाना है कुछ इस प्रकार से, ठीक है दोस्तों। अब हमें करना क्या है दोस्तों, इसकी जो एक पिन है इसको यहाँ से ले जाना है और इस लाइन में यहाँ पर ऐड कर देना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों इस आईसी की वन टू थ्री फोर पिन्स हो गई, अभी फोर पिन्स बाकी हैं। तो आप क्या कीजिए, बाकी पिन्स को आप यहाँ पर ऐड कर दीजिए, ठीक है। एक इस रजिस्टर के ऊपर ऐड हो गई, ठीक है। आप इस रजिस्टर को इस प्रकार से बनाइए कि एकदम सीधा में कनेक्ट हो, ठीक है। मेरा थोड़ा यहाँ पर ऊपर हो गया है। इसी प्रकार के नेक्स्ट हम मिला देंगे दो, और ये यहाँ पर हो जाएगी तीन, ठीक है। अभी एक पिन और बकाया है तो उसको हम यहाँ से लेकर जाएंगे, इसमें हम लगा देंगे एक कैपेसिटर। और सबसे पहले हम यहाँ पर एक बजर बना लेंगे क्योंकि ये पिन जो है हमारे बजर्स में मिलने वाली है, ठीक है, ठीक है। इसके बाद इसको हम यहाँ से बजर में कनेक्ट कर देंगे, इसको भी हम यहाँ से सीधा कनेक्ट कर देंगे कुछ इस प्रकार, ठीक है। और आपको लिखना नहीं बोलना, ये है बजर, ठीक है। इसके बाद दोस्तों हम आईसी की नंबरिंग कैसे करें, ठीक है। अब दोस्तों आईसी की नंबरिंग के लिए जो ग्राउंड वाली पिन है उसको आप एक नंबर दे दीजिए, उसके जस्ट आगे दो, इन दोनों के सामने वाले को तीन, तीन के सामने वाले को चार, चार के सामने वाले को पाँच, पाँच के जस्ट सामने वाले को छः, ऊपर वाले को सात और बचा हुआ है वो हो जाएगा आठ। और आपको लिख देना आई सी वन पाँच सौ पचपन या एन ई पाँच सौ पचपन, ठीक है। इसको आप यहाँ पर, इसको आप यहाँ पर एन ई पाँच सौ पचपन भी लिख सकते हैं, ठीक है। आई सी वन एन ई पाँच सौ पचपन, ठीक है, ये, ये भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। अब दोस्तों हमें करना क्या है, जो ऊपर वाली है इसको थोड़ा और आगे खींचकर इसको राउंड सा बना देना है और यहाँ पर लिख देना हमें क्या लिखना है, plus nine volt to twelve volt. अब हम चलते हैं अपने रजिस्टर और कैपेसिटर के वैल्यू लिखने के लिए। तो ये होगा दोस्तों सी वन और ये होगा सी टू, ये दोनों सेम वैल्यू के होंगे, ये जो कि होंगे zero point जीरो वन माइक्रो फैराड और ये भी, लेकिन जो ऊपर वाला होगा वो होगा हंड्रेड माइक्रोफैराड का, ये होगा सी थ्री हंड्रेड माइक्रोफैराड और पच्चीस वोल्ट का। अब देखिए अब रजिस्टर की नंबरिंग आप किस प्रकार से करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर इसको लिख लीजिए आर वन, इसको लिखिए आप are to, इसको लिखिए आप आर थ्री और इसको लिखिए आप आर फोर, ठीक। और ये जो है इसको हम लिखेंगे बी आर वन. अब दोस्तों जो बी आर वन, सबसे पहले हम आर वन से स्टार्ट करते हैं। आर वन जो होगा वो होगा चार सौ सत्तर ओम का, ये आपको याद रखना पड़ेगा। ये चार सौ सत्तर ओम का हो गया। Are to होगा दोस्तों सैंतालीस किलो ओम का। अब दोस्तों are to और आर फोर है वो सेम वैल्यू के होंगे, ठीक है। ये भी सैंतालीस किलो ओम का, तो ये भी यहाँ पर सैंतालीस किलो ओम का, ठीक है। और बी आर वन दोस्तों होगा, ये होगा वन किलो ओम का। बी आर वन और आर थ्री दोस्तों सेम वैल्यू के होंगे, तो इसको भी हम लिख देंगे वन किलो ओम। तो कुछ इस प्रकार से तो हमारा सब कुछ कंप्लीट यहाँ पर हो गया, ठीक है। आप देख सकते हैं सबसे पहले हमने एक फोटो इंटरप्ट मॉड्यूल बनाया, उसको लंबा खींचा यहाँ पर, फिर इस प्रकार से आईसी बनाई, फिर एक ड्रॉ किया इसमें दो रजिस्टर, बस और कुछ नहीं है, बहुत ही ईजी है दोस्तों। इसको आप नीचे जो लिखिएगा, अगर आप नहीं लिखेंगे तो आपके नंबर कट जाएंगे।
Circuit diagram of smoke detector.
कुछ इस प्रकार से आप जो है सर्किट Smoke Detector का Circuit Diagram बना सकते हैं। दोस्तों मेरा यहाँ पर कम्प्लीटली टेढ़ा मेढ़ा बना है, बकवास सा बना है, मैंने जस्ट आपको बताने के लिए यहाँ पर बताया है, ठीक है। जस्ट आप इसको स्केल की सहायता से बनाएं, अच्छे से एकदम चमकदार होना चाहिए आपका डायग्राम, अदरवाइज आपको नंबर नहीं मिलेंगे। और दोस्तों अगर आपके कोई सवाल हैं, सुझाव हैं इस डायग्राम से रिलेटेड, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप नीचे जाइए, कमेंट सेक्शन में बताइए। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो लोग इसको देख सकें। तो बस दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर किसी वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।